नमस्ते, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग। जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हो, सबसे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आज लोगों को महंगाई ने परेशान करके रखा है। अब ये जो महंगाई है इसको कैसे हराया जा सकता है, कैसे हम महंगाई को हरा सकते हैं? नॉर्मली जब हमारे पास पैसा होता है, हम जो भी कमाते हैं वो हम सीधा जाके क्या करते हैं, बैंक में जाके जमा करते हैं, या फिर कुछ चीज़ें खरीद के रख लेते हैं, या फिर अपने घर में ही अपना पैसा क्या रखे रहते हैं। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि समय के अनुसार जो महंगाई दर है, जिसको आप इन्फ्लेशन रेट कहते हैं, वो बढ़ती है। अब इस इन्फ्लेशन रेट के बढ़ते ये जो महंगाई है जिससे लोग परेशान हैं, तो इस महंगाई को आप कैसे हरा सकते हैं? एक व्यक्ति जो गरीब है, जिसके पास पैसे की बहुत तंगी है, पैसा नहीं है, वो महंगाई को मात नहीं दे पा रहा है, तो उसे क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, वो इस वीडियो में हम पूरी तरीके डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखते रहिए। देखिए, भले ही आप गरीब हो, भले ही आप कितने भी गरीब क्यों ना हो, लेकिन आप अपने पैसे को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। अब देखिए, पैसा बढ़ाने के लिए कुछ आपको बिल्कुल बेसिक बेसिक स्टेप लेने हैं। सबसे पहले तो मैं आपसे ये कहूँगा कि पहले आप पूरा वीडियो देखिए, बातों को सुनिए, समझिए, फिर इसके बाद अकेले में बैठिए, डिसाइड कीजिए कि आपको क्या करना चाहिए। जो आपको वीडियो में बताई गई बातें, उनमें कितना दम है, उसके ऊपर आप research कीजिए, लोगों से पता कीजिए, उसके बाद फाइनल डिसीजन पे आप पहुंचिए। क्योंकि पैसा आपका है, आपको सोचना है कैसे आपको क्या करना है। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं आपसे कि जैसे आप कुछ ना कुछ अर्निंग जरूर करते होंगे। हो सकता है आपकी जो इनकम है वो बहुत कम हो, या हो सकता है आपकी इनकम मॉडरेट हो, या हो सकता है आपकी इनकम बहुत ज़्यादा हो। अब देखिए, जो भी आपकी इनकम है उससे आप अपने आप को काफ़ी रिच बना सकते हैं। बट कैसे, क्वेश्चन ये आता है कि कैसे बना सकते हैं, ये जो महंगाई है इसको कैसे हरा सकते हैं। महंगाई से काफ़ी लोग परेशान हो जाते हैं और आपको पता है कि जो इनकम कमाते हैं वो इनकम हमारी क्या है, हमारे खर्चों के लिए क्या है, कम पड़ जाती है। तो अब क्या करना है ऐसे में, तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, सबसे पहले एक बात आप ये समझिए कि जो इन्फ्लेशन रेट होती है, जिसको आप महंगाई दर कहते हैं, तो जो आपकी इन्फ्लेशन रेट है प्रेजेंट में वो है आपकी 4.48%।
डेटा के बेसिस पे हम लोग बात करेंगे। जो प्रेजेंट में इन्फ्लेशन रेट है वो है आपकी 4.48%। और अगर हम अपने पैसे को बैंक में जाके जमा करते हैं तो जो हमारा सेविंग बैंक अकाउंट होता है, जिसको आप बचत खाता कहते हैं, उस पर कितना ब्याज मिल रहा है? अराउंड 2.7%। कितना? केवल 2.7%। मोस्टली बैंक में प्रेजेंट टाइम पर यही ब्याज मिल रहा है। अब आप बताइए भैया, महंगाई बढ़ रही है 4.48% से और आपका पैसा बढ़ रहा है 2.70% से, तो भाई क्या आप सेविंग बैंक खाते में पैसा रख के क्या महंगाई को मात दे पाएंगे? क्या आपका पैसा बढ़ा? एक साल पर महंगाई तो बढ़नी है, वो इस रेट से बढ़ रही है, लेकिन पैसा आपका इससे कम रेट से बढ़ रहा है, तो महंगाई को तो आप बीट नहीं कर पाए, महंगाई को तो आप हरा ही नहीं पाए। तो क्या आपका पैसा बढ़ा? नहीं बढ़ा। और कुछ लोग क्या करते हैं वो भी समझिए। कुछ लोग कहते हैं कि सर हम अपना जो पैसा है वो उसकी फिक्स्ड डिपॉजिट करा देंगे या आरडी ओपन करवा देंगे। तो हम मान लेते हैं कि भाई आप आरडी ओपन करवा देंगे बिल्कुल, तो आपका पैसा किस रेट से बढ़ता है? तो आपको पता होगा भाई एफडी पर अराउंड 5% के अराउंड प्रेजेंट डेट पर क्या है, ब्याज है। अब आप सोचिए, अब आप फिर से देखिए, अच्छे से समझते रहिए सारी चीज़ों को। महंगाई है आपकी 4.48%, पैसा जब आप अपना एफडी आरडी में तो आपको मिल रहा है 5%। कितना बढ़ा आपका? सिर्फ एक साल में कितना बढ़ा? मुश्किल से 0.5% नियर अबाउट, लगभग 0.5% बढ़ा पैसा आपका। और 0.5% आपको पता है कि भाई कितना होता है, आप निकाल लो 0.5% कितना आएगा। भैया जब आप एक हज़ार रुपये जैसे सपोज करो आपने जमा किया, एक हज़ार का जो 1% होता है, जो 1% होता है एक हज़ार का, वो कितना होता है? सिर्फ 10 रुपये। और आप बात कर रहे हो 0.5% की, तो भैया 0.5% कितना आ जाएगा? केवल 5 रुपये। मतलब एक हज़ार रुपये जमा करने पे सिर्फ आपके 5 रुपये बढ़ रहे हैं। जब आप एफडी में रख रहे हो पैसा और सेविंग में रख रहे हो तो, तो भैया आप महंगाई को बिल्कुल भी नहीं हरा पा रहे हो। अब यहाँ पर जो पैसा है, यहाँ से आप क्या महंगाई के लगभग बराबर पहुंच सकते हो। यहाँ से जो आप पैसा जो आरडी और एफडी में रखते हो वहां से तो आप महंगाई के बराबर पहुंच सकते हो, लेकिन महंगाई को अच्छे से नहीं हरा सकते हो। क्यों? क्योंकि भाई पैसा आप जमा करोगे, जितनी महंगाई दर है लगभग उतनी आपका एफडी का ब्याज मिल रहा है आपको। तो भैया पैसा कहाँ बढ़ा? पैसा तो लगभग आपका वही रहा।
और बढ़ा भी तो थोड़ा बहुत बढ़ा, उससे क्या जीवन में परिवर्तन हमारे आ जाएंगे, हमारे जीवन में क्या चेंजेस आ जाएंगे। आपने देखा होगा कुछ लोग वो पहले बहुत गरीब थे, बहुत गरीब थे, लेकिन कुछ सालों बाद वो बहुत अमीर हो गए। कैसे? क्योंकि वो कुछ लॉजिक्स लगाते हैं। उन लॉजिक्स को अगर आप समझ लेते हैं तो डेफिनेटली आप भी बहुत अच्छे लेवल पे पहुंच सकते हो। देखो, ऐसा कोई इंसान नहीं होगा जो मेहनत कर रहा है, भले ही मजदूरी क्यों ना कर रहा हो, भले ही मजदूरी क्यों ना कर रहा हो, रिक्शा क्यों ना चला रहा हो, चाहे टेम्पो क्यों ना चला रहा हो, कोई भी काम कर रहा हो, छोटा मोटा कोई भी काम कर रहा हो, उसके पास कम से कम पाँच सौ रुपये तो भाई ज़रूर होंगे। उसके पास कम से कम पाँच सौ रुपये तो ज़रूर होंगे, बिल्कुल होंगे। उसके पास हर महीने पाँच सौ रुपये ज़रूर होंगे, ये पक्का तय है। अगर आप सिर्फ ये पाँच सौ रुपये की, मैं अगर आपको पावर बताऊं कि इस पाँच सौ रुपये की क्या पावर है, तो आप सुन के खुद रियलाइज कर पाएंगे वास्तव में ये जो हमारा पाँच सौ रुपये है जिसको हम फालतू खर्चों में वेस्ट कर देते हैं, अगर ये पाँच सौ रुपये हर महीने बचाया जाए तो ये कितना ज़्यादा पैसा आपको दे सकता है, ये आपने सोचा भी नहीं होगा। अभी मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इस पाँच सौ रुपये के दम पर कैसे वन पॉइंट सिक्स करोड़ रुपए तक पहुंच सकते हो। बहुत अच्छे से मैं आपको समझाऊंगा, देखते रहिए पूरा वीडियो और समझते रहिए। तो चलो अब समझाते हैं आपको क्या है। देखिए, ये जो तरीके हैं जैसे बैंक में पैसा रखना वगैरह या डाक खाने में पैसा रखना, बैंक और डाक खाने में कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता है, उन्नीस बीस का अंतर होता है। तो भाई यहाँ से पैसा आपका लगभग महंगाई के बराबर ही बढ़ता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर पाते हो आप लाइफ में। और आपने देखा होगा जिसने भी बैंक में पैसा रखा हो या बैंक डाक खाने में पैसा रखा हो, भैया जीवन में अमूल चूल परिवर्तन नहीं दिखे। मतलब ऐसा नहीं हुआ कि उसकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा चेंजेस आ गए हों, ऐसा नहीं हुआ होगा। लेकिन अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ उससे बहुत ज़्यादा चेंजेस हो सकते हैं। देखो, जो बताने जा रहा हूँ उसको सुन के डरना नहीं। पहले तो कुछ लोग उसको सुन के डर जाते हैं, कहीं लॉस हो गया तो। देखो, उसका नाम है शेयर मार्केट। लेकिन शेयर मार्केट का कॉन्सेप्ट समझना है। नाम तो है शेयर मार्केट, लेकिन डायरेक्टली नहीं जाना है आपको, नहीं तो कहो भैया सर ने कहा था शेयर मार्केट से बहुत पैसा बढ़ सकता है। लेकिन पूरी बात समझो। देखो यहाँ पर क्या है, दो तरीके से लोग पैसा लगाते हैं। एक होता है आपका डीमैट अकाउंट के थ्रू लोग पैसा लगाते हैं, जिसमें डायरेक्टली जो शेयर होते हैं उनको बाई और सेल किया जाता है एनएसई और बीएसई से। अब आप सोच रहे होगे अरे भैया हम तो गरीब आदमी हैं, थोड़ा बहुत पैसा होता है, हम ये सब क्या करेंगे। अरे डरो मत, सुनो पहले, समझो सब चीज़, अच्छे समझ में आएगा। और दूसरा होता है आपका म्यूचुअल फंड। क्या होता है? Mutual fund. अब देखो मैं आपको ये बता रहा हूं, अगर आपको शेयर मार्केट की नॉलेज है, अच्छे से जानते हो, सब कुछ आप पढ़ सकते हो, समझ सकते हो, सब कुछ सीख सकते हो, तो तो आप यहाँ डीमैट अकाउंट ओपन करके शेयर मार्केट में पैसा लगा सकते हैं और एनएसई बीएसई से शेयर खरीद सकते हैं। अगर आपको जानकारी है, आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, कंपनी का डेटा समझ सकते हैं, पी रेशियो क्या है और इससे रिलेटेड और भी टर्म्स हैं काफ़ी, उनको अगर आप समझ सकते हैं तो तो आप भैया यहाँ डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं। अगर नहीं समझ सकते हैं तो इस वाले ऑप्शन को कैंसिल कर दो, कैंसिल कर दो कि भैया हमको नहीं आता है, हमको और ना सीखना है। अगर नहीं सीखना है तो फिर आओ इस पर दूसरे वाले ऑप्शन, वो है आपका म्यूचुअल फंड। अब देखो म्यूचुअल फंड में क्या होता है, जो म्यूचुअल फंड होते हैं उनमें होते हैं फंड मैनेजर। कौन होता है? Fund manager. वो आपके पैसे को क्या करते हैं, मैनेज करते हैं। अब इसमें क्या होता है, स्कीम्स होती हैं। क्या होता है? स्कीम्स होती हैं। जैसे इक्विटी स्कीम होती है, डेट स्कीम होती है, तो इस टाइप से स्कीम्स होती हैं। जो इक्विटी स्कीम होती हैं उनमें जो पैसा होता है वो बड़ी कंपनियों में लगता है, जिसको स्टॉक मार्केट की भाषा में कहते हैं लार्ज कैप। एक्चुअली कंपनी तीन तरह की होती हैं, स्मॉल कैप, मिड कैप और लार्ज कैप। अगर हम सादा भाषा में कहें, बिल्कुल छोटे मोटे कंपनियां, बड़ी बड़ी कंपनियां, और इनको कहेंगे ना बहुत ज़्यादा बड़ी ना बहुत ज़्यादा छोटी। इनको आप एक सामान्य भाषा में कह सकते हो, क्योंकि आपको इनकी सामान्य भाषा में समझना है और सामान्य भाषा के जरिए ही अपने पैसे को बढ़ाना है। अब मैंने कहा था सिर्फ अगर आपके पास पाँच सौ रुपये हैं तो आप बहुत कुछ कर सकते हो। तो भाई अगर आप ये जो इक्विटी स्कीम्स होती हैं इनमें बहुत सारी स्कीम्स आती हैं, जैसे बैलेंस फंड आता है, ये लगभग सभी म्यूचुअल फंड में होता है, बैलेंस्ड फंड होता है, एक आपका इंडेक्स फंड होता है। इसी तरीके के बहुत सारे फंड होते हैं, इसी तरीके के बहुत सारे फंड होते हैं। अगर आप क्या करो, अगर म्यूचुअल फंड में पैसा लगाना शुरू करो तो आप अमीर बन सकते हो। अब देखो म्यूचुअल फंड में पैसा कैसे लगता है, म्यूचुअल फंड में आप क्या कर सकते हो वो समझिए। अब आपको बता रहा हूँ म्यूचुअल फंड में आप क्या कर सकते हो। अब देखो म्यूचुअल फंड में आप कर ये सकते हो, अगर आपकी जो कमाई है वो क्या है, हर महीने आती है, जैसे आप हर महीने कमाते हो पैसा, तो भाई आपके लिए होता है एस आई पी, जिसको आप कहते हैं सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। इसमें क्या होता है, आपको म्यूचुअल फंड कंपनी में जाना होता है, तो म्यूचुअल फंड के कई ऑफिस होते हैं, आपके शहर में भी होगा। बस आपको कहना है कि हमको सिर्फ पाँच सौ रुपये का एस आई पी करना है, तो वो आपसे कहेंगे भाई कौन सी आपको स्कीम में करना है, तो भाई स्कीम के बारे में आपको वो जो है जानकारी देंगे। फर्स्ट स्कीम ये है, सेकंड स्कीम ये है, थर्ड स्कीम ये है, फोर्थ स्कीम ये है। तो देखिए जो इक्विटी स्कीम्स होती हैं, जो हमारी इक्विटी स्कीम्स होती हैं, उनमें क्या होता है, कम से कम टारगेट दस साल का लेके चला जाता है, मतलब दस साल के लिए कम से कम पैसा लगाने का सोचा जाता है। अगर हम अपना ज़्यादा पैसा बढ़ाना चाहते हैं तो इक्विटी में लगाने के लिए हमको जाना चाहिए। और जो डेट होता है, जो हमारा डेट होता है, डेट वाली स्कीम्स, उनमें क्या है, शॉर्ट टर्म होता है, जैसे तीन साल हो गया, दो साल हो गया, एक साल हो गया। इनमें जो रिटर्न होते हैं वो क्या है, बहुत अच्छे नहीं होते हैं। यहाँ जो रिटर्न है वो भाई सात से दस परसेंट के नियर अबाउट ही रहते हैं। हो सकता है ये रिटर्न आपके पाँच से दस परसेंट ही हों, लेकिन यहाँ जो रिटर्न होते हैं वो पंद्रह से बीस परसेंट तक भी जा सकते हैं। और नॉर्मली जो रिटर्न कहा जाता है वो बारह से अठारह परसेंट कहा जाता है। मतलब एक साल में आपका पैसा इक्विटी स्कीम के थ्रू बारह परसेंट से अठारह परसेंट तक बढ़ सकता है। लेकिन ये डिपेंड करता है मार्केट की कंडीशन पर कि मार्केट में कैसे उतार चढ़ाव आ रहे हैं। देखिए मार्केट है, मार्केट का काम है कभी गिरना, कभी उठना, फिर गिरना, फिर उठना, फिर गिरना, फिर उठना, इसी तरीके से मार्केट चल रही है। अगर मैं आपसे बात करूं दो हज़ार चौदह की, दो हज़ार चौदह में सेंसेक्स अबाउट पच्चीस हज़ार के करीब था और आज चल रहा है आपका दो हज़ार इक्कीस, इस समय सेंसेक्स करीब साठ हज़ार के करीब है। अब आप देखो जिस व्यक्ति ने दो हज़ार चौदह में पैसा लगाया था, सेंसेक्स क्या हो गया, डबल से ज़्यादा हो गया, मतलब उसका पैसा लगभग डबल से ज़्यादा हो गया। कितने सालों में? सिर्फ चौदह से इक्कीस, सिर्फ सात सालों, सिर्फ सात सालों में।
तो भैया ये हुआ कैसे, कैसे हुआ? ये भैया स्टॉक मार्केट की पावर है। अब देखो, जब नॉलेज है तब तो भैया हमने कहा था आपसे कि आप जो है डायरेक्ट डीमैट अकाउंट खुलवाइए। अगर नॉलेज नहीं है तो म्यूचुअल फंड पे आइए, क्योंकि वहाँ पे आपका पैसा सिर्फ आपके जो फंड मैनेजर होते हैं, जो आपके स्कीम में जो फंड मैनेजर होते हैं वो खुद मैनेज करते हैं, आपको कुछ नहीं करना है। सिर्फ आपको जो है पाँच सौ रुपये आपके जो बैंक खाते होता है उससे कटता जाता है और ये पाँच सौ रुपये एस I P के जरिए लगता जाता है अपने आप। और इसके बात करते हैं कि पाँच सौ रुपये लगा तो रिटर्न क्या आएगा, मिलेगा क्या आखिर में। देखो, अगर आप पाँच सौ रुपये हर महीने लगाते हो म्यूचुअल फंड में और अगर हम कंसीडर कर लें कि आपको रिटर्न पंद्रह परसेंट का मिल रहा है, क्या कंसीडर कर लें, अगर आपको रिटर्न पंद्रह परसेंट का मिल रहा है तो जो आपका पैसा है वो आपका पाँच साल के बाद पॉइंट फोर लाख हो जाता है। अगर आप इस पैसे को दस साल के बाद निकालते हैं तो आपका वन पॉइंट फोर लाख हो जाता है। अगर ये आपका पंद्रह साल बाद निकालते हैं तो ये साढ़े तीन लाख के करीब मिलता है। अगर हम बीस साल बाद निकालते हैं तो ये पैसा आपका साढ़े सात लाख के करीब मिलता है। अगर इस पैसे को हम पच्चीस साल के बाद निकालते हैं तो ये साढ़े सोलह लाख के करीब मिलता है। अगर इसी पैसे को हम तीस साल के बाद निकालते हैं तो पैंतीस लाख के करीब मिलता है। अगर इसी पैसे को हम पैंतीस साल बाद निकालते हैं तो लगभग पचहत्तर लाख के करीब मिलता है। और अगर इसी पैसे को हम चालीस साल के बाद निकालते हैं तो ये वन पॉइंट सिक्स करोड़ के करीब मिलता है। तो ये है पावर स्टॉक मार्केट की। सिर्फ आपके पाँच सौ रुपये ने क्या कमाल कर डाला। एक बात ये भी ध्यान रखिएगा, अगर आपसे बीस साल बोला जा रहा है तो बीस साल तक आपको पाँच सौ रुपये लगातार लगाते रहना है, फिर ये नहीं कि आपको बंद कर देना है। अगर आप यहाँ तीस साल देखोगे, तीस साल तक आप फिर लगाते रहें। और एक बात समझ लीजिए, जो स्कीम्स आप लेते हैं उनमें दो तरह की स्कीम होती हैं। एक होती है ओपन एंडेड, मतलब एक होती है क्लोज एंडेड। देखो ओपन एंडेड में क्या होता है, इस स्कीम को आप क्या है कभी भी बंद कर सकते हो, कभी भी बंद कर सकते हो। लेकिन जो क्लोज एंडेड होती है उस पर रिस्ट्रिक्शन होते हैं कि भाई कम से कम आपको एक साल तक पैसा लगाना है या पाँच साल तक लगाना है। तो ध्यान रखेंगे, अगर आपको कभी भी पैसा निकालने वाली कंडीशन पे जाना है तो वही ओपन एंडेड पे आना है, और क्लोज एंडेड पे तभी जाएं जब आपको पैसा कुछ सालों के लिए ब्लॉक करना हो। तो ज़्यादातर जो इक्विटी स्कीम है वो ओपन एंडेड के फॉर्म में आती हैं। लेकिन जब आप स्कीम लें तो एक बार जिससे ले रहे हैं उससे पता कर लें कि भैया स्कीम से कभी भी निकला जा सकता है कि निकला जा सकता है। और एक बात ध्यान रखें, जो मार्केट का उतार चढ़ाव है, जिसको कहते हैं अप्स एंड डाउन, जिसको कहते हैं मार्केट ऊपर जा रहा है या नीचे चला गया, उससे कभी डरना नहीं है। आपको अपना टारगेट क्लियर करना है। अगर आपने सोचा कि हम भाई तीस साल के लिए पैसा लगा, लगा रहे हैं और हमको पैंतीस लाख चाहिए, तो फिर तीस साल तक बिल्कुल शांति से बैठो, तभी ये पैसे पे पहुंच पाओगे। अगर आप सोचोगे अरे मार्केट गिर गया, पैसा निकाल लें निकाल लें, तो कई बार लॉस भी करा लोगे। और ये डेटा आपको जो बताया वो पंद्रह परसेंट रेट के अकॉर्डिंग बताया कि पैसा आपका पंद्रह परसेंट बढ़ा है। अगर मार्केट में पैसा का अठारह परसेंट से बढ़ा तो फिर पैसा आपका और ज़्यादा हो जाएगा, और ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा। अगर आपका पैसा बारह परसेंट से बढ़ा तो फिर ये पैसा थोड़ा आपका क्या है, कम भी हो जाएगा। बट आप मान के चलिए जो एसआईपी होती हैं, एसआईपी में जो मोस्टली रिटर्न होते हैं वो आपके पंद्रह परसेंट के नियर अबाउट होते हैं। और इन रिटर्न को आप चेक कर सकते हैं एसआईपी कैलकुलेटर से। कोई भी एसआईपी कैलकुलेटर उठाइए और आप डालिए कि भाई कितना इन्वेस्ट करना चाहते हो, पाँच सौ रुपये, कितने सालों के लिए करना चाहते हो, चालीस साल, और कितना आपको रिटर्न मिलेगा उसमें डालिए फिफ्टीन परसेंट, पंद्रह परसेंट, तो आपको पता चल जाएगा भाई यही डेटा आपके सामने क्या है, आ जाएगा। तो ओवरऑल बात क्या है, यहाँ पर आप देखिए, क्या आपने महंगाई को नहीं हराया? कहाँ आपको सिर्फ कितना मिल रहा था एफडी में? एफडी में सिर्फ आपको पाँच परसेंट मिल रहा था, लेकिन मार्केट कितना दे रहा है, पंद्रह परसेंट, कितना, तीन गुना। क्या इस रफ्तार से महंगाई नहीं हारेगी? बिल्कुल हारेगी, बिल्कुल हरा दोगे। और जो आप कम पैसा कमा रहे थे वो भविष्य में बहुत ज़्यादा हो जाएगा। ये पावर थी सिर्फ पाँच सौ रुपये की। अब भैया हर किसी की क्षमता अलग-अलग है, कोई पाँच सौ भी लगा सकता है, कोई पाँच हज़ार भी लगा सकता है, कोई पचास हज़ार भी लगा सकता है। तो हर किसी की जो क्षमता है वो अलग-अलग है। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, एक मैं आपको ये वीडियो बनाना चाहता हूँ, एक बात और बताना चाहूँगा कि आपके पास भले ही पैसा कम हो या ज़्यादा हो, एक बात ध्यान रखिएगा, कभी भी मार्केट में पूरा पैसा ना लगाएं, ये ध्यान रखिएगा हमेशा, इंपॉर्टेंट पॉइंट। कभी भी मार्केट में पूरा पैसा ना लगाएं। सपोज करिए आप जो दस हज़ार रुपये महीने कमाते हो, सपोज करो आप दस हज़ार रुपये महीने सपोज करो कमाते हो, तो भैया अगर दस हज़ार कमाते हो तो कुछ ना कुछ तो आप खर्चे करोगे घर में, कुछ खाओगे पियोगे, तो मान के चलो लगभग आपका जो है तीन से चार हज़ार रुपये क्या है सेविंग हो जाता है, जो आपका जो है बच बच जाता है। या मान के चलते हैं कि भैया आप जो है कैसे भी करके तीन से चार हज़ार रुपये बचा लेते हो, तो आप क्या कर सकते हो, आप मार्केट में एक बार ध्यान रखिए, जितना पैसा बचाते हो उसका फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा कभी मत लगाएं।
फिफ्टी परसेंट ज़्यादा कभी ना लगाएं। क्यों? क्योंकि कभी कभार क्या होता है, मार्केट डाउन भी चली जाती है बहुत ज़्यादा। तो जब मार्केट डाउन जाए तो उस समय भी आपको क्या पैसा लगा के ही रखना है, निकालना नहीं है। क्योंकि मार्केट का रूल है नीचे जाना, फिर नीचे से ऊपर जाना, फिर नीचे जाना, फिर ऊपर जाना, फिर नीचे जाना, फिर ऊपर जाना। और इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है, तो भाई यहाँ पे जो मार्केट है उसकी उम्मीद है कि वो भाई क्या है, ऊपर ही जाएगा। और एक्सपर्ट्स का भी अनुमान है कि 2025 तक जो मार्केट है, जो सेंसेक्स है, वो एक लाख अंक तक पहुंच सकता है। अभी साठ हज़ार के करीब है, वो एक लाख अंक तक भी सेंसेक्स पहुंच सकता है। बट ये एक्सपर्ट्स की राय है, बट एक्सपर्ट्स क्या है, गलत भी हो सकते हैं। तो इसलिए जब भी पैसा लगाएं एक सिस्टमेटिक प्लान के अकॉर्डिंग लगाएं। इसलिए जो एसआईपी होता है ना, इसमें लोगों का लॉस अक्सर नहीं होता है। लॉस तभी होता है जब वो पैसे को बार बार निकालते हैं, बार बार जमा करते हैं, तो फिर लॉस होता है। अदरवाइज अगर एक सिस्टमेटिक प्लान, एक विजन के साथ काम किया जाए कि हमको पच्चीस साल के लिए डालना है, हमको तीस साल के लिए डालना है, हमको पंद्रह साल के लिए डालना है, तो भैया लॉस के चांसेस बहुत कम होते हैं। बट मार्केट है, चीज़ें मार्केट पे डिपेंड करती हैं, तो मार्केट में अगर आप आ रहे हो तो भाई थोड़ा बहुत रिस्क तो आपको लेना पड़ेगा। बट रिटर्न अगर आप देखते हैं काफ़ी शानदार है, तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। काफ़ी लोग आपने ऐड देखे होंगे, जैसे जैसे एक टीवी में काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है, एक लड़की होती है, वो कहती है मैंने कार ले लिया, तो कहती कहती है अरे तुम्हारे पास पैसा कहाँ से आया, तो कहती है अरे म्यूचुअल फंड सही है। तो क्यों आता है? तो भैया वो पैसे कमा ले जाते हैं। कैसे कमा ले जाते हैं? यही मार्केट से। और मार्केट कुछ गेम वगैरह नहीं है। मार्केट क्या है? मार्केट का मतलब होता है जैसे कोई कंपनी है, समझिए आप कायदे से, जैसे मान लो एक कंपनी है, कंपनी जैसे मान लो रिलायंस मान लो, जिसका आप यूज करते हो जियो, जैसे आप जियो सिम तो यूज करते होगे ना, जैसे रिलायंस कंपनी है। अब भैया रिलायंस कंपनी जितना ज़्यादा ग्रोथ करेगी उतना ज़्यादा आपका पैसा बढ़ेगा। कब? जब आपने इस रिलायंस कंपनी के शेयर लिए होंगे। और अगर इस रिलायंस कंपनी को घाटा हो गया तो भैया आपके पैसे को भी घाटा हो जाएगा, मतलब डूब जाएंगे पैसे। तो मतलब जैसी कंपनी की ग्रोथ होती है, जैसी कंपनी की ग्रोथ होती है उसी के अकॉर्डिंग आपके पैसे की भी ग्रोथ होती है। और जब आप कोई एक स्कीम लेते हैं म्यूचुअल फंड में, तो उसमें किन किन कंपनियों में आपका पैसा लगेगा वो स्कीम में दिया गया होता है कि भाई कौन कौन सी कंपनी में आपका लगेगा पैसा, तो वो स्कीम के बारे में आप जान सकते हो। कई कंपनीज होती हैं, जैसे काफ़ी म्यूचुअल फंड है जो क्या करते हैं थर्टी थर्टी फाइव कंपनीज में पैसा लगाते हैं आपका।
तो भाई कंपनी बहुत मैटर करती है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। अच्छी आपको स्कीम लेना है और उससे आपके पैसे क्या बढ़ सकते हैं। बट कुछ भी डिसीजन लेने से पहले अपने जो फाइनेंशियल एडवाइज़र हों उनसे ज़रूर सलाह लें, क्योंकि वो आपको एक right decision, right scheme, right plan आपको बताएंगे जो आपके लिए क्या है बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और ऐसे वीडियोस पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन दबाएं, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहते हैं। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।